नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपने YouTube channel Green Gwalior Bhupendra पर। जैसे आप सामने स्क्रीन पर देख रहे हैं, यह मेरे एक चीकू का पेड़ है। गमले में लगा रखा है मैंने, एक चौदह इंची गमले में लगा रखा है मैंने, और ये बढ़िया ग्रोथ चल रही है। आज मेरा ये वीडियो बनाने का उद्देश्य ये है कि जैसे जी अब फल लग रहा है, फल लग रहा है और ये फ्लावर भी आ रहा है, तो फ्लावर आ रहा है, फ्लावर से फल कन्वर्ट होने में बहुत लोगों की रिक्वायरमेंट रहती है कि ये फूल झड़ जाते हैं, फल में कन्वर्ट नहीं होता है। तो आज मैं इस वीडियो के माध्यम से ये बताऊंगा आपको कि अपन को क्या करना चाहिए कि जिसके जिस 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 तरीके से किस प्रकार से खाद देना है, किस प्रकार से पानी देना है, कौन सा इसके अंदर केम, केमिकल खाद देना है या ऑर्गेनिक खाद देना है। तो ये सारी वीडियो में मैं आप बना बने रहो, ये सारी बातें आपको वीडियो में बताऊंगा कि जिससे आपके फूल नहीं झड़ें और फूल से फल बन जाएं। तो इस प्रकार से जैसे ही आप देख रहे हो तो मेरे जो चीकू के प्लांट में कितने फ्लावर आ रहे हैं, ये कलियों में गुच्छों में फ्लावर आ रहे हैं, जो फल भी लगा है और कुछ फल कन्वर्ट भी हो रहे हैं। जैसे इस तरीका से इस तरीके से देखो, ये भी लग रहे हैं। यहाँ इसमें क्या गुच्छों में ही आते हैं, देखो ये लग रहा है, ये लग रहा है, कितने प्रकार से गुच्छों में फूल आ रहे हैं। अब ये फूल गर्मी में, गर्मी पड़ रही है, गर्मियों में ये फूल झड़ने से अगर बचाना है इनको तो कुछ सावधानियाँ बरतनी पड़ेंगी, जो मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। आप वीडियो में बने रहें। इस प्रकार से ये मेरा <clears throat> ग्राफ्टेड पौधा है, देख सकते हैं आप। यहाँ से ये ग्राफ्ट करा हुआ पौधा है और करीबन ये एक से डेढ़ साल पुराना है। तो जैसे ही आप देख रहे हैं कि जी गमले में मैंने मूंग की दाल लगा रखी थी, मूंग की दाल। अब ये मूंग की दाल बिल्कुल पक गई है, ये मूंग छिलका होती है वही दाल थी, तो अपन लोग जो खाते हैं साबुत होती है मूंग छिलका, तो मैंने वो गिरोह उसमें कर दी थी। अब वो बिल्कुल पक गई है, ये फलियां बन गई हैं। अब इसको अपन क्या करेंगे, उखाड़ देंगे, क्योंकि अब ये ग्रोथ चीकू का जो पेड़ इसमें लगा है, यदि अपन इस टाइम पे खरपतवार हो या फिर आपने कोई भी चीज़ मैरीगोल्ड लगा रखा हो या कुछ भी हो, इस प्रकार से ये पक जाती है, तो इसको अपन इसको निकाल देंगे। यदि अपन इसको नहीं निकालेंगे तो पूरी शक्ति यही खींच लेंगी। खाद अपन जितना भी खाद ऑर्गेनिक या कोई भी खाद डालेंगे तो पूरा पावर ये ले लेगी। अब प्लांट को नहीं मिलेगा तो उसकी वजह से अपने फूल झड़ जाएंगे, न्यूट्रिएंट्स नहीं मिलेंगे प्लांट्स को तो उसकी वजह से फूल झड़ जाएंगे। तो अपन अब मैं इसको एक एक करके उखाड़ लेता हूँ, उखाड़ के मैं आपको दिखा इस प्रकार से मैंने जो उखाड़ लिए, उखाड़ने के बाद रख दिया। अब इसके दाल निकालने का जो प्रोसेस है वो आपके शायद मैं शेयर करूँगा वीडियो में, किस प्रकार से इसमें से दाल निकाली जाती है, हार्वेस्ट कैसे करी जाती है, किसान भाई किस प्रकार से इसमें से दाल निकाल सकते हैं। तो इसको मैं अभी साइड में रख देता हूँ। अभी मेन वीडियो बनाने का उद्देश्य मेरा चीकू का है, तो मैं आपको चीकू का उद्देश्य पे जाता हूँ। अब इस प्रकार से ये गमला बिल्कुल एम्प्टी हो गया है। अब जितनी भी ये घास लग रही है, खरपतवार है, इसको अपन को पूरा निकाल देना है।
जैसे इसको पूरा निकाल देते हैं। वैसे तो मिट्टी मेरी भुरभुरी है, लेकिन फिर इसको अपन एक थोड़ा सा गोड़ देते हैं। अब कोई भी टूल्स ले लो और टूल्स की सहायता से अब इसको गोड़ दो। इस प्रकार से इसको गोड़ दो। गोड़ के मैं आपको दिखाता हूँ, ये वीडियो लंबा हो जाएगा। इस प्रकार से इसको गोड़ना है। गोड़ने के बाद जो डेले हुए हैं तो हाथों की सहायता से इस प्रकार से इतने भी जो डेले हैं उनको तोड़ दो, जिससे मिट्टी बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगी। अब इसका ये है कि फूल बन जाते हैं, फूल बनने के बाद में फल नहीं बनते हैं। लोगों की रिक्वायरमेंट यही रहती है कि फूल झड़ जाते हैं, फल बनने में दिक्कतें होती हैं। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि अपन को क्या करना चाहिए जिसकी वजह से फ्लावरिंग भी हो और फ्रूटिंग भी हो। तो सबसे सावधानी की बात रहती है कि फूल तो आ जाते हैं, अब मेन रहता है इसका पॉलिनेशन। पॉलिनेशन नहीं होता, आपके यहाँ वो नहीं आती, मधुमक्खियाँ नहीं आती, उसकी वजह से भी फल बनने में दिक्कत आती है। तो उसका भी मैं आपको बताऊंगा क्या करना चाहिए कि जिससे मधुमक्खियाँ आएँ और पॉलिनेशन करें और जिससे फल बने। चलो वो तो बात का बात है, मैं बताऊंगा सबसे पहले मिट्टी की, कि मिट्टी के बारे में बताऊंगा, मिट्टी कैसी इसमें क्या रहना चाहिए जिसकी वजह से इसमें कोई दिक्कत ना आए। अभी हमारे यहाँ टेम्परेचर बहुत हाई है, कब ये मई, अभी अब मई अप्रैल चल रहा है, मई और जून में कम से कम टेम्परेचर हमारे यहाँ मध्य प्रदेश में करीबन अड़तालीस से उनचास डिग्री तक जाता है। तो अभी अपन को पहले से ही तैयारी करना पड़ेगी। यदि आपके यहाँ भी अगर टेम्परेचर अड़तालीस से उनचास डिग्री या पचास डिग्री जाता हो या पैंतालीस चालीस के ऊपर चालीस प्लस हो जाता हो, तो आपको भी यही टेक्निक करना पड़ेगी, जिसकी वजह से जिसकी वजह से आपका प्लांट भी हेल्दी रहे और फल और फूल दोनों चीज़ें लगें। अब कोई भी ऐसे पत्थर आ रहा है तो पत्थर भी इसको हटा देना है। अब करीबन इसको जैसे जो मिट्टी बिल्कुल भुरभुरी हो गई है, अपन ने इसको गोड़ दिया है। गोड़ने के बाद में करीबन इसको दो या तीन घंटे की धूप खिला दो, अच्छी धूप खिला दो, दो या तीन घंटे की बिल्कुल हवा लग जाए जड़ों में। उसके बाद में क्या करना है, मैं आपको अंदर इसके अंदर कौन सा फर्टिलाइज़र डालेंगे गर्मियों में, जिससे क्या प्लांट को कोई नुकसान ना हो। कोई गर, इतना हो सके गर्मियों में, मई और जून की गर्मियों में फर्टिलाइज़र डालने से बचें। ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र डाल सकते हैं आप, वो मैं बताऊंगा आपको, अभी वीडियो बने रहें कौन सा फर्टिलाइज़र आपको डालना है जिससे प्लांट हेल्दी रहे और इसको प्लांट को कोई नुकसान नहीं हो। जैसे आप देख सकते हैं, जैसे तीन या चार घंटे ये बिल्कुल धूप खाया है। ये तो वीडियो बना रहा हूँ इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, लेकिन आपको करना है दो से तीन घंटे धूप खिलाना है। ठीक है, प्लांट तो आपने देख ही लिया, ये ग्राफ्टेड प्लांट है मेरा, और ये यहाँ से भी ये फ्रूट हर एंगल से मतलब इसमें फ्रूटिंग हो रही है। चलो मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले तो आपको बताऊँगा कि इसके अंदर कौन सा फर्टिलाइज़र अपन को डालना है।
क्योंकि अभी गर्मी पड़ रही है तो जिसकी वजह से अपन या तो ये फर्टिलाइज़र डालना है अपन को, जो पत्तों की खाद है, सड़ा हुआ पत्तों की खाद है, पत्तों की खाद अपन डाल सकते हैं या बर्मी कंपोस्ट ले सकते हैं या गोबर की खाद डाल सकते हैं। अब ये पंद्रह इंची, क्योंकि पंद्रह इंची गमला है मेरा तो एक या दो मुट्ठी अपन को इसमें ऐसे इस प्रकार से मिट्टी में मिक्स कर देना है। क्योंकि अपन इसको नहीं डालेंगे तो जड़ों को, मिट्टी को न्यूट्रिएंट्स नहीं मिलेंगे तो फल बनने में दिक्कतें आती हैं। इस प्रकार से अपन ने इसमें डाल दी। अब हाथों की सहायता से इसको बिल्कुल अपन को इसमें मिक्स करना है। मिक्स कर, जैसे ये मिक्स हो जाए, मिक्स होने के बाद भी अपन को एक घंटा बाद पानी डालना है। हाल के हाल इसमें पानी नहीं डालना है। जैसे इस प्रकार से अपन जैसे गोड़ने के बाद में अपन भी ऐसा कर सकते हैं कि गोड़ने तुरंत ऐसे अपन ने गोड़ दिया, गोड़ने के बाद में जो खाद पर मिक्स कर दो, एक दो घंटा धूप खाद देना चाहिए, जिसके इससे ये बेनिफिट होता है कि इस खाद के अंदर जो भी अपने बैक्टीरिया होती हैं या फिर जो अपने पौधों को हानिकारक हानि पहुंचा सकते हैं तो वो मर जाते हैं धूप की वजह से या भाग जाते हैं। बस इस प्रकार से इसे मिक्स करना है और करीबन इसमें पानी डाल देना है। अब पानी इसमें कितना डालना है तो मैं आपको बताऊंगा कि इसमें इतना पानी डालना है कि ये बॉटम से बाहर नहीं निकले। अभी तो जी छत पे मेरे और भी गमलों में पानी डाला उसकी वजह से बाहर निकल रहा है, इसमें अभी मैंने डाला ही नहीं है पानी। अब ये पानी इसमें डालूंगा, इसमें यानी एक से डेढ़ लीटर पानी डालना है। अब गर्मियों में इसकी क्या देखभाल करें, जी खाद हो गया। अब इसके मेन उद्देश्य ये रहता है कि जैसे अपन ने इसमें खाद डाल दिया है, लगभग ये प्रोसेस आपको सारे फूल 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 वाले पौधे हों या फिर फल वाले पौधे हों तो इसमें आपको ये प्रोसेस करना है गर्मियों में, क्योंकि गर्मी ज़्यादा पड़ती है, केमिकल खाद इसमें नहीं डालना है, तो ये अपना प्रोसेस करना है। अब इसमें अपन को क्या करना है जिससे नमी बनी रहे। अब क्या अपन सुबह पानी डालते हैं, वैसे पानी सुबह ही डालना चाहिए गर्मियों में। सुबह अपन पानी डालता है तो शाम को टाइम पे जब पानी बिल्कुल सूख जाता है, तो यदि अगर इसकी नमी नमी अगर किसकी ख़त्म हो गई, बिल्कुल ड्राई हो गई ये मिट्टी, तो ये फूल झड़ जाएंगे अपनी। इसमें नमी बनी रहना चाहिए। अब नमी कैसे बनेगी गर्मियों में तो मैं आपको बताऊंगा क्या इसमें मल्चिंग करना है अपन को। मल्चिंग कैसे करना है आप अपन इसमें मल्चिंग कर सकते हैं। अपने गार्डनिंग के जो सूखे पत्ते आते हैं वो अपन डाल सकते हैं इसमें मल्चिंग के। नारियल का बुरादा डाल सकते हैं, इसको कोकोपीट भी बोल सकते हैं अपन, नारियल का बुरादा भी डाल सकते हैं और अपना राइस हस्क डाल सकते हैं, यानी कि चावल के छिलके, इससे अपन मल्चिंग कर सकते हैं। तो मैं भी सूखे पत्तों से मल्चिंग करूंगा, जैसे आपको दिखाता हूं वीडियो में।
इस प्रकार से सूखे पत्तों से अपन मल्चिंग कर सकते हैं, या फिर राइस हस्क से कर सकते हैं, या फिर कोकोपीट से कर सकते हैं। जैसे आपके पास जो भी चीज़ अवेलेबल है वो आप कर सकते हैं। अब ये धीरे धीरे डिकम्पोस्ट होएगी तो आपका फर्टिलाइज़र भी काम करेगी, खाद बन जाएगी ये धीरे धीरे। तो अपन इसको ऐसे मल्चिंग करके इसे वाटरिंग कर देना चाहिए। वाटरिंग करने के बाद में अपन अब ये बहुत गर्मी पड़ रही है तो इसको अपन को ऐसी जगह रखना चाहिए जिस जगह सेमी शेड हो, हल्की सी सुबह की धूप मिल जाए, शाम की धूप इसको नहीं मिलना चाहिए। या अपन अब इसको ग्रीन नेट के नीचे भी रख सकते हैं। ठीक है, ये तो मिट्टी की बात हो गई। वाटरिंग को पानी अपन को उसको रोज़ देना है सुबह। और दूसरी बात, एक और बात बताऊँ, जैसे अपन पानी देना है, पानी देने के बाद में अपन लोग कभी क्या करते हैं, गलती क्या करते हैं मेन, कि अपन लेजम से स्प्रे कर देते हैं इन पर, इन पत्तों पर स्प्रे कर देते हैं पानी का। तो अपन को स्प्रे नहीं करना है। यदि अपन इसमें स्प्रे करेंगे तो जैसे इस प्रकार से ये फ्लावर खिलता है, जैसे खिल रहा है, खिलने के बाद में जी अपन स्प्रे कर देते हैं पानी का, तो उसकी वजह से टेम्परेचर अप डाउन हो जाता है। तो अप डाउन की वजह से वो फूल झड़ जाते हैं। इस प्रकार से देखो ये भी फूल खिल रहे हैं, वो झड़ जाते हैं। तो यही आपको सावधानी बरतना चाहिए अपने चीकू के प्लांट पे। तो अगर इस प्रकार से आप अपने चीकू के प्लांट की देखभाल करेंगे तो आपका भी चीकू का प्लांट बहुत हेल्दी रहेगा और इस प्रकार से फल आएंगे। जैसे ये मेरे पास भी फल आ रहा है, अभी फल उसमें और भी लगे थे, मैंने ये फल तोड़ लिए, अभी ये भी हार्वेस्ट के काबिल होने वाला है, तो इसको भी मैं तोड़ लूँगा। एक और एक मैटर तो मैटर होता है इसमें पंचिंग का। जैसे आपके यहाँ पे मधुमक्खियाँ नहीं आ रही हैं तो इस प्रकार से अगर ये एक मिनट, जैसे ये लग रहा है तो इसको अपन पॉलिनेशन नहीं हो पा रही है, तो इसके बाद इसको ऐसे एक बार ऐसे दबाना है और एक बार इस प्रकार से दबाना है, तो ये पॉलिनेशन हो जाता है। तो अब जी इसमें फल बनेगा। ऐसे इस प्रकार से इस प्रकार और ऐसे दबाना है। ये भी टेक्निक बहुत कारगर टेक्निक है, ये भी बहुत अच्छी काम करती है और फ्रूट बनने में मदद करती है। इस प्रकार से आप भी अपनी प्लांट की देखभाल करें करें और बढ़िया गार्डनिंग करें। दिल खोल के गार्डनिंग करना चाहिए, कभी डर के गार्डनिंग नहीं करनी चाहिए। आपको अगर मेरी वीडियो अच्छी लगती हो दोस्तों में लाइक एंड शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Happy gardening. अब आगे वीडियो और बनाऊंगा।